नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel stop kidney dialysis में, जहां हम आपको किडनी से जुड़ी कई ज़रूरी जानकारियां देते हैं। और ऐसे ही आज हम आपको बताने वाले हैं किडनी के मरीज़ अपने आहार में किन चीज़ों को शामिल कर सकते हैं जो उनके लिए हेल्दी भी होते हैं और टेस्टी भी होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। किडनी के मरीज़ों को उनके आहार में हमेशा बदलाव करने होते हैं। उन्हें अपने रोज़ाना के आहार में ऐसी चीज़ों का सेवन करना होता है जो उनकी डैमेज किडनी के लिए हानिकारक बिल्कुल भी ना हो। रोज़ाना एक जैसा और साधारण खाना खाने से किडनी के मरीज़ बोर हो जाते हैं। इसलिए आज हम आपको अपने इस वीडियो में बताने वाले हैं कि किडनी के मरीज़ कौन सी चीज़ों को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं सुबह के नाश्ते से। सुबह के नाश्ते में किडनी के मरीज़ों को सब्ज़ी डालकर पोहा दिया जा सकता है या फिर नमकीन दलिया, नमकीन सेवई, सूजी का उपमा, इडली, डोसा, घिया के भरवे पराठे, प्याज के पराठे या फिर आलू के पराठे भी दिए जा सकते हैं। सुबह के नाश्ते में किडनी के मरीज़ इनमें से कोई भी एक आहार का चुनाव कर सकते हैं। इससे उनके रोज़ाना के आहार में बदलाव भी होगा और उनके सुबह का नाश्ता भी ठीक से हो पाएगा। ऐसा आहार स्वादिष्ट भी है और आपके लिए हेल्दी भी। अब बढ़ते हैं दोपहर के खाने की तरफ और जानते हैं किडनी के मरीज़ दोपहर में क्या खा सकते हैं। दोपहर के खाने में किडनी के मरीज़ों को धुली मूंग दाल, घी की सब्ज़ी, टिंडे की सब्ज़ी, तोरी की सब्ज़ी, परवल की सब्ज़ी, उबले हुए चावल, गेहूं के आटे की रोटी, दही और सलाद का सेवन कर सकते हैं। आपको बता दें कि दही का रायता बनाकर भी किडनी के मरीज़ खा सकते हैं और दही सिर्फ गाय के दूध या डबल टोन दूध की ही बनी होनी चाहिए। किडनी के मरीज़ घी का रायता, कद्दू का रायता, प्याज का रायता और गाजर का रायता खा सकते हैं। अगर किडनी के मरीज़ कुछ मीठा खाना चाहते हैं तो सूजी का हलवा, गाजर का हलवा, घी का हलवा भी खा सकते हैं, लेकिन सीमित मात्रा में। साथ ही डायबिटिक Kidney Patient मीठा खाने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। आपको बता दें कि किडनी के मरीज़ गेहूं के आटे से बना चीला, सूजी का ढोकला, सूजी और पोहे से बना आहार भी खा सकते हैं। अब बात अगर रात के खाने की करें तो किडनी के मरीज़ अपने रात के खाने में रोटी और सब्ज़ी का सेवन कर सकते हैं। किडनी के मरीज़ ध्यान रखें कि रात के खाने में आप नॉनवेज बिल्कुल भी ना खाएं, लेकिन कुछ मरीज नॉनवेज भी खा सकते हैं, लेकिन बोनलेस चिकन का सेवन ही आप कर सकते हैं। तो इस तरह के आहार का सेवन किडनी के मरीज़ कर सकते हैं, जो किडनी के मरीजों के लिए हेल्दी भी होता है और टेस्टी भी होता है। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको हमारी दी जानकारी पसंद आई होगी।